जुरेल 2022 में भारती टीम के अंदर 90 वर्ड कप विजेता टीम का हिस्सा थे भारत ने उस टूनामेंट के फाइनल में इंगलेंड को हरा कर किताब जीता था राहुल डिर्विड उसी टीम के मुखे कोच थे बारत के विकेट कीपरिंग बलेवाद दुरू जुरेल ने मुखे कोच राहुल डिर्विड के लिए सोसल मीडिया पर भावनात्मक नोट लिका है और उन्हें एक महानवेक्ति बताया है इस दोरान दुरेल ने राहुल डिर्विड के साथ एक पुरानी और एक नई तस्वीर भी पोस्ट की है दुरेल को इंगलेंड के किलाप टेस्ट सिरीज में डेबू का मौका मिला था वराची टेस्ट में टीम इंडिया की जीत के हीरो भी रहे थे उन्हें उनके उम्दा परफॉर्मेंस के लिए प्ले आप दा मैच के अवार्ड से नवाजा गया था टीम इंडिया के पाच मैचों की सिरीज में तीन एक की बड़त बना चुकी है जीज का आखरी मैच 7 मार्च को धरमसाला में खेला जाएगा धरमसाला में पाचवे और अंतिम टेस्ट से पहले जुरैल ने सोचल मीडिया के प्लेट फार्म पर एक्टेक डेविड के लिए नोट लिखा था और उन्हें एक महान वेक्ति बताया था जुरैल 2022 में भारत के अंडर 90 वड़कप के विजेता के टीम के हिस्सा थे भारत ने उस टूनामेंट में फाइनल इंगलेंड को हराया था और किताब हांसिल कर लिया था राहूल दिविड उस टीम के मुखे कोश से सीनियर टीम में उनकी एंट्री लाजवाव रही है केल भरत की जगा उन्हें राजकोट के टेस्ट मैदान में खेलने का मौका मिला था जाए उन्होंने अपनी डेब्यू पारी में 46 रन बनाये थे इसके अलावा उन्होंने विकेट के पीछे अपनी पर्तिबा भी दिखाई थी राची में जुरेल बहले ही अपने करियर का पहला सतक चूक गए हो मगर उन्होंने पहली पारी में नब्बिरन बनाकर टीम को मुश्किल से निकाला था इस दोरान उन्होंने कुल्दी प्यादों के साथ मिलकर एक बड़ी साजेदारी भी निवाई थी इस साजेदारी ने मैच की रुक बदल दी थी और टीम इंडिया को विजेता बना दिया था इस से दिक जान करी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें